C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय एक है, परिमेय संख्याएँ। पृष्ठ संख्या बारह। एक दशमलव दो दशमलव पाँच एक की भूमिका। हम प्राप्त करते हैं कि पाँच गुणा एक बराबर है पाँच बराबर है एक गुणा पाँच। पूर्ण संख्या के साथ एक का गुणन। घटा दो बटा सात गुणा एक बराबर है रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर है घटा दो बटा सात। तीन बटा आठ गुणा रिक्त स्थान बराबर है एक गुणा तीन बटा आठ बराबर है तीन बटा आठ। आप क्या पाते हैं? आप पाएँगे कि जब आप किसी भी परिमेय संख्या के साथ एक से गुणा करते हैं तो आप उसी परिमेय संख्या को गुणनफल के रूप में पाते हैं। कुछ और परिमेय संख्याओं के लिए इसकी जांच कीजिए। आप पाएंगे कि किसी भी परिमेय संख्या a के लिए a गुणा एक बराबर है एक गुणा a बराबर है a। हम कहते हैं कि एक परिमेय संख्याओं के लिए गुणनात्मक तत्समक है। क्या एक पूर्णांकों और पूर्ण संख्याओं के लिए भी गुणनात्मक तत्समक है? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। यदि कोई गुणधर्म परिमेय संख्याओं के लिए सत्य है तो क्या वह गुणधर्म पूर्णांकों, पूर्ण संख्याओं के लिए भी सत्य होगा? कौन से गुणधर्म इनके लिए सत्य होंगे और कौन से सत्य नहीं होंगे? एक दशमलव दो दशमलव छह, एक संख्या का ऋणात्मक। पूर्णांकों का अध्ययन करते समय आपने पूर्णांकों के ऋणात्मक पाए हैं। एक का ऋणात्मक क्या है? यह घटा एक है, क्योंकि एक जमा कोष्ठक में घटा एक बराबर है कोष्ठक में घटा एक जमा एक बराबर है शून्य। अतः घटा एक का ऋणात्मक क्या होगा? यह एक होगा। इसके अतिरिक्त दो जमा कोष्ठक में घटा दो बराबर है कोष्ठक में घटा दो जमा दो बराबर है शून्य। इस प्रकार हम कहते हैं कि घटा दो का ऋणात्मक अथवा योज्य प्रतिलोम दो है, जो विलोमतः भी सत्य है।
व्यापक रूप से किसी भी पूर्णांक a के लिए a जमा कोष्ठक में घटा a बराबर है कोष्ठक में घटा a जमा a बराबर है शून्य। इस प्रकार घटा a का ऋणात्मक a है और a का ऋणात्मक घटा a है। किसी परिमेय संख्या दो बटा तीन के लिए हम पाते हैं दो बटा तीन जमा कोष्ठक में घटा दो बटा तीन बराबर है दो जमा कोष्ठक में घटा दो बटा तीन बराबर है शून्य। इसके अतिरिक्त कोष्ठक में घटा दो बटा तीन जमा दो बटा तीन बराबर है शून्य। कैसे? इसी प्रकार घटा आठ बटा नौ जमा रिक्त स्थान बराबर है रिक्त स्थान जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा नौ बराबर है शून्य। रिक्त स्थान जमा कोष्ठक में घटा ग्यारह बटा सात बराबर है कोष्ठक में घटा ग्यारह बटा सात जमा रिक्त स्थान बराबर है शून्य। पृष्ठ संख्या तेरह। व्यापक रूप से किसी परिमेय संख्या a बटा बी के लिए a बटा बी जमा कोष्ठक में घटा a बटा बी बराबर है कोष्ठक में घटा a बटा बी जमा a बटा बी बराबर है शून्य प्राप्त है। हम कहते हैं कि a बटा बी का योज्य प्रतिलोम घटा a बटा बी है और कोष्ठक में घटा a बटा बी का योज्य प्रतिलोम a बटा बी है। एक दशमलव दो दशमलव सात व्युत्क्रम। आप आठ बटा इक्कीस को किस परिमेय संख्या से गुणा करेंगे ताकि गुणनफल एक हो जाए? स्पष्ट रूप से इक्कीस बटा आठ से, क्योंकि आठ बटा इक्कीस गुणा इक्कीस बटा आठ बराबर है एक। इसी प्रकार घटा पांच बटा सात को सात बटा घटा पांच से गुणा करना चाहिए ताकि गुणनफल एक प्राप्त हो सके। हम कहते हैं कि आठ बटा इक्कीस का व्युत्क्रम इक्कीस बटा आठ है और घटा पांच बटा सात का व्युत्क्रम सात बटा घटा पांच है। क्या आप बता सकते हैं कि शून्य का व्युत्क्रम क्या है? क्या कोई ऐसी परिमेय संख्या है जिससे शून्य से गुणा करने पर एक प्राप्त हो जाए?
अतः शून्य का कोई व्युत्क्रम नहीं है। हम कहते हैं कि एक परिमेय संख्या c बटा d दूसरी शून्यतर संख्या a बटा b का व्युत्क्रम अथवा गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है यदि a बटा b गुणा c बटा d बराबर है एक। एक दशमलव दो दशमलव आठ परिमेय संख्याओं के लिए गुणन की योग पर वितरकता। इस तथ्य को समझने के लिए परिमेय संख्याएँ घटा तीन बटा चार, दो बटा तीन और घटा पाँच बटा छः को लीजिए। घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक प्रारंभ दो बटा तीन जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक प्रारंभ चार जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक में घटा एक बटा छः बराबर है तीन बटा चौबीस बराबर है एक बटा आठ। इसके अतिरिक्त घटा तीन बटा चार गुणा दो बटा तीन बराबर है घटा तीन गुणा दो बटा चार गुणा तीन बराबर है घटा छः बटा बारह बराबर है घटा एक बटा दो और घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः बराबर है पाँच बटा आठ। इसलिए कोष्ठक प्रारंभ घटा तीन बटा चार गुणा दो बटा तीन कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ घटा तीन बटा चार गुणा घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है घटा एक बटा दो जमा पाँच बटा आठ बराबर है एक बटा आठ। अतः घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक प्रारंभ दो बटा तीन जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ घटा तीन बटा चार गुणा दो बटा तीन कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत। योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वितरकता। सभी परिमेय संख्याएँ a, b और c के लिए a कोष्ठक में b जमा c बराबर है a b जमा ए सी। A कोष्ठक में b घटा c बराबर है ए बी घटा ए सी।
पृष्ठ संख्या चौदह, प्रयास कीजिए। वितरकता के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। एक, कोष्ठक प्रारंभ सात बटा पाँच गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा बारह, कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ सात बटा पाँच गुणा पाँच बटा बारह, कोष्ठक अंत। दो, कोष्ठक प्रारंभ नौ बटा सोलह गुणा चार बटा बारह, कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ नौ बटा सोलह गुणा घटा तीन बटा नौ, कोष्ठक अंत। उदाहरण तीन, निम्नलिखित के योज्य प्रतिलोम लिखिए। एक, घटा सात बटा उन्नीस, दो, इक्कीस बटा एक सौ बारह। जब आप वितरकता का उपयोग करते हैं तो आप एक गुणनफल को दो गुणनफलों के योग अथवा अंतर के रूप में विभक्त करते हैं। हल एक, सात बटा उन्नीस का योज्य प्रतिलोम घटा सात बटा उन्नीस है, क्योंकि घटा सात बटा उन्नीस जमा सात बटा उन्नीस बराबर है घटा सात जमा सात बटा उन्नीस बराबर है शून्य जमा उन्नीस बराबर है शून्य। दो, इक्कीस बटा एक सौ बारह का योज्य प्रतिलोम घटा इक्कीस बटा एक सौ बारह है। जाँच कीजिए। उदाहरण चार, सत्यापित कीजिए कि निम्नलिखित के लिए घटा, कोष्ठक में घटा x और x समान हैं। एक, x बराबर है तीन बटा सत्रह, दो, x बराबर है घटा इक्कीस बटा इकतीस। हल एक, हमें प्राप्त है x बराबर है तेरह बटा सत्रह। X बराबर है तेरह बटा सत्रह का योज्य प्रतिलोम घटा x बराबर है घटा तेरह बटा सत्रह है, क्योंकि तेरह बटा सत्रह जमा कोष्ठक में घटा तेरह बटा सत्रह बराबर है शून्य। समिका तेरह बटा सत्रह जमा कोष्ठक में घटा तेरह बटा सत्रह बराबर है शून्य दर्शाती है कि घटा तेरह बटा सत्रह का योज्य प्रतिलोम तेरह बटा सत्रह है अथवा घटा कोष्ठक में घटा तेरह बटा सत्रह बराबर है तेरह बटा सत्रह अर्थात घटा कोष्ठक में घटा x बराबर है x।
दो, x बराबर है घटा इक्कीस बटा इकतीस का योज्य प्रतिलोम, घटा x बराबर है इक्कीस बटा इकतीस, क्योंकि घटा इक्कीस बटा इकतीस जमा इक्कीस बटा इकतीस बराबर है शून्य। समिका घटा इक्कीस बटा इकतीस जमा इक्कीस बटा इकतीस बराबर है शून्य दर्शाती है कि इक्कीस बटा इकतीस का योज्य प्रतिलोम घटा इक्कीस बटा इकतीस है, अर्थात घटा कोष्ठक में घटा x बराबर है x। पृष्ठ संख्या पंद्रह। उदाहरण पांच, ज्ञात कीजिए दो बटा पांच गुणा घटा तीन बटा सात घटा एक बटा चौदह घटा तीन बटा सात गुणा तीन बटा पांच। हल दो बटा पांच गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात घटा एक बटा चौदह घटा तीन बटा सात गुणा तीन बटा पांच बराबर है दो बटा पांच गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात घटा तीन बटा सात गुणा तीन बटा पांच घटा एक बटा चौदह क्रम विनिमयता से बराबर है दो बटा पांच गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात गुणा तीन बटा पांच घटा एक बटा चौदह बराबर है घटा तीन बटा सात कोष्ठक प्रारंभ दो बटा पांच जमा तीन बटा पांच कोष्ठक अंत घटा एक बटा चौदह वितरकता से बराबर है घटा तीन बटा सात गुणा एक घटा एक बटा चौदह बराबर है घटा छः घटा एक बटा चौदह बराबर है घटा एक बटा दो। प्रश्नावली एक दशमलव एक। एक, उचित गुणधर्मों के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। एक घटा दो बटा तीन गुणा तीन बटा पांच जमा पांच बटा दो घटा तीन बटा पांच गुणा एक बटा छः। दो दो बटा पांच गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात घटा एक बटा छः गुणा तीन बटा दो जमा एक बटा चौदह गुणा दो बटा पांच।
दो, निम्नलिखित में से प्रत्येक के योज्य प्रतिलोम लिखिए। एक, दो बटा आठ, दो घटा पाँच बटा नौ, तीन घटा छः बटा घटा पाँच, चार, दो बटा घटा नौ, पाँच, उन्नीस बटा घटा छः। तीन, एक, x बराबर है ग्यारह बटा पंद्रह। दो, x बराबर है घटा तेरह बटा सत्रह के लिए सत्यापित कीजिए कि घटा कोष्ठक में घटा x बराबर है x। चार, निम्नलिखित के गुणनात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। एक घटा तेरह, दो घटा तेरह बटा उन्नीस, तीन एक बटा पाँच, चार घटा पाँच बटा आठ गुणा कोष्ठक में घटा तीन बटा सात, पाँच घटा एक गुणा कोष्ठक में घटा दो बटा पाँच, छ घटा एक, पाँच। निम्नलिखित प्रत्येक में गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म यानी गुण का नाम लिखिए। एक घटा चार बटा पाँच गुणा एक बराबर है एक गुणा कोष्ठक में घटा चार बटा पाँच बराबर है घटा चार बटा पाँच। दो घटा तेरह बटा सत्रह गुणा कोष्ठक में घटा दो बटा सात बराबर है घटा दो बटा सात गुणा कोष्ठक में घटा तेरह बटा सत्रह। तीन घटा उन्नीस बटा उनतीस गुणा उनतीस बटा घटा उन्नीस बराबर है एक। छ छः बटा तेरह को घटा सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुणा कीजिए। सात, बताइए कौन से गुणधर्म यानी गुण की सहायता से आप एक बटा तीन गुणा कोष्ठक प्रारंभ छह गुणा चार बटा तीन कोष्ठक अंत को कोष्ठक प्रारंभ एक बटा तीन गुणा छह कोष्ठक अंत गुणा चार बटा तीन के रूप में अभिकलन करते हैं। आठ, क्या घटा एक एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है? क्यों अथवा क्यों नहीं?
नौ, क्या तीन एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है? क्यों अथवा क्यों नहीं? पृष्ठ संख्या सोलह, दस, लिखिए। ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। दो, परिमेय संख्याएँ जो अपने व्युत्क्रम के समान हैं। तीन, परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है। ग्यारह, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक, शून्य का व्युत्क्रम रिक्त स्थान है। दो, संख्याएँ रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान स्वयं के व्युत्क्रम हैं। तीन, घटा पाँच का व्युत्क्रम रिक्त स्थान है। चार, एक बटा एक्स जब x शून्य के बराबर नहीं है का व्युत्क्रम रिक्त स्थान है। पाँच, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा रिक्त स्थान है। छह, किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम रिक्त स्थान है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.